The Dawn Express, आईना सच का।
नमस्कार, the dawn express में आप सबको हार्दिक शुभकामना है। आशा है आप सब सुखी और स्वस्थ होंगे। इस वर्ष hariyali tiz का पर्व आज गुरुवार को मनाया जा रहा है। हिंदी पंजिके के अनुसार hariyali tiz इस वर्ष सावन मास में शुक्ल पक्ष के तृतीया तिथि को मनाया जाता है। इस दिन माता पार्वती का भगवान शिव से पुनर्मिलन हुआ था। आज के दिन महिलाएं पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती है और माता पार्वती एवं भगवान शिव शंकर की विधिपूर्वक पूजा अर्चना करती है। आइए जानते हैं कि इस वर्ष hariyali tiz का शुभ मुहूर्त क्या है। सावन मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि का प्रारंभ बाईस जुलाई दो हज़ार बीस दिन बुधवार को शाम सात बजकर बाईस मिनट से हो चुका है, जो अगले दिन तेईस जुलाई दो हज़ार बीस दिन गुरुवार को शाम पाँच बजकर तीन मिनट तक है। अभिजीत मुहूर्त क्या है? तेईस जुलाई का दोपहर बारह बजे से बारह बजकर पचपन मिनट तक। अमृतकाल तेईस जुलाई की दोपहर तीन बजकर उनतीस मिनट से चार बजकर उनसठ मिनट तक। विजय मुहूर्त तेईस जुलाई का दोपहर दो बजकर चौवालीस मिनट से दोपहर तीन बजकर उनतालीस उनतालीस मिनट तक। तेईस जुलाई को राहु काल दोपहर दो बजकर दस मिनट से दोपहर तीन बजकर बावन मिनट तक। हालांकि शिव और शक्ति की पूजा में राहु काल का दोष नहीं माना जाता है। दिन आज के दिन सुहागन महिलाएं व्रत रखती है और माता पार्वती तथा भगवान शिव की पूजा करती है। आज के दिन सुहागिन महिलाएं स्नान आदि से निवृत्त होकर मायके से आए हुए कपड़े पहनती है। पूजा के शुभ मुहूर्त में एक चौकी पर माता पार्वती, भगवान शिव तथा गणेश जी का प्रतिमा स्थापित करें। फिर पार्वती जी को सोलह श्रृंगार की सामग्री, साड़ी, अक्षत, धूप, दीप, गंध आदि अर्पित करें। फिर शिव जी को भांग, धनुरा, अक्षत, बेलपत्र, फूल, गंध, धूप, वस्त्र आदि पढ़ाए। अंत में गणेश जी का पूजा करें। इसके बाद hariyali tiz का कथा सुने। फिर भगवान शिव और माता पार्वती की आरती करें। वही अगली खबर, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और पीएम नरेंद्र मोदी ने आज यानी गुरुवार को स्वतंत्रता सेनानी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक और चंद्रशेखर आजाद की उनकी जयंती पर याद किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर कहा, भारत मां का दो वीर सपूत लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक और चंद्रशेखर आजाद की उनकी जन्म जयंती पर शत शत नमन। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने बाल गंगाधर तिलक के कथन को दोहराते हुए कहा, धर्म और व्यवहारिक जीवन अलग नहीं है। संन्यास लेना जीवन का परित्याग करना नहीं है। असली भावना सिर्फ अपने लिए काम करने का बजाय काम करने के बजाय देश को अपना परिवार मानकर मिलजुल काम करना है। इसके बाद का कदम मानवता का मानवता की सेवा करना है और अगला कदम ईश्वर की सेवा करना है। उन्होंने कहा, राष्ट्र की समक्ष ऐसे उदात्त आदर्शों के प्रणेता लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक के जन्म जयंती पर आदर्श पुरुष के यश और उनके पुण्य स्मृति को सादर प्रणाम करता हूँ।
वहीं अमर शहीद चंद्रशेखर आज़ाद की जयंती पर याद करते हुए उपराष्ट्रपति ने कहा कि चंद्रशेखर आज़ाद की जन्म जयंती के अवसर पर विलक्षण युवा नायक की स्मृति को सादर नमन करता हूं। उन्होंने कहा कि किसी भी आंदोलन की सफलता के लिए आवश्यक है कि वो युवा युवा आकांक्षाओं और अपेक्षाओं की प्रतिबिंबित करे। चंद्रशेखर आज़ाद जैसे राष्ट्रवादी नायकों ने आज़ादी के आंदोलन को युवाओं की आकांक्षाओं से जोड़ा है और युवाओं के लिए आदर्श स्थापित किया है। युवा क्रांतिकारी को मेरा श्रद्धांजलि। उल्लेखनीय है कि बाल गंगाधर तिलक की आज का जन्म तेईस जुलाई अठारह सौ छप्पन में महाराष्ट्र की रत्नागिरी जिले में हुआ था। वहीं चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म तेईस जुलाई उन्नीस सौ छह में मध्य प्रदेश की झाबुआ जिले में हुआ था। वहीं अगली खबर, कलकत्ता के पाटुली क्षेत्र में कोरोना वायरस के संदिग्ध संक्रमित उसकी गर्भवती पत्नी और बच्चे की पड़ोसियों द्वारा पीट जाने की मामला सामने आने के बाद मुख्यमंत्री Mamta banerjee ने बुधवार रात को लोगों से कहा कि वह बीमारी से लड़े, न कि बीमार से लड़े। उन्होंने कहा कि महामारी के खिलाफ लड़ाई जीवन का लड़ाई है और लोगों को मरीजों के साथ देना चाहिए और जल्दी स्वस्थ होने की उनकी मदद करना चाहिए। उनकी ये टिप्पणी ऐसे समय में आया जब एक I T पेशेवर ने बुधवार को आरोप लगाया, पड़ोसियों ने मंगलवार दोपहर मुझे, मेरे तीन साल की बेटे और तीन महीने की गर्भवती पत्नी के साथ मार पिटाई की। उन्होंने मेरे पत्नी को धमका दिया और मुझे जूते से मारा। पड़ोसी हमारे फ्लैट में रहने की विरोध कर रहे थे, जबकि हम पृथकवास के नियम का कड़ाई से पालन कर रहे, करते हुए अपने फ्लैट में रह रहे थे। पड़ोसियों ने इस आरोप का खारिज किया है और आरोप लगाया कि व्यक्ति और उसका परिवार Kovid नाइन्टीन की घर घर में पृथकवास के नियमों का उल्लंघन कर रहा था। व्यक्ति की जांच पिछले हफ्ते ही हुई और रिपोर्ट की प्रतीक्षा की जा रही है। वहीं उनकी पत्नी और बच्चे की रिपोर्ट नेगेटिव आई थी। पुलिस ने बुधवार को बताया कि पुलिस थाने में मामला दर्ज कराए जाने के बाद ये संबंध में जांच शुरू कर दी गई। राज्य में समय समय पर कोरोना वायरस के खिलाफ अग्रिम मोर्चे पर लड़ रहे लोगों और मरीजों के साथ मारपीट का मामला सामने आता रहा है। Mamta banerjee ने कहा, हमें ये ध्यान में रखना होगा कि हमारी लड़ाई बीमारी के खिलाफ है, बीमार के खिलाफ नहीं। ऐसे घटनाएं भी हुई है जहां लोग संक्रमित व्यक्ति को अपने इलाका में नहीं आने देना चाहते हैं। मैं उनको अपील करता हूं कि वो ऐसा ना करे। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि कोई भी व्यक्ति कभी भी संक्रमित हो सकता है, इसलिए हमें एकजुट होकर वायरस के खिलाफ लड़ना है। मरीजों का इलाज करना हमारा कर्तव्य है और वो बेहतर तरीके से उनकी मदद करेंगे। ये जीवन का लड़ाई है। उन्होंने इस लड़ाई में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए डॉक्टरों, नर्सों, स्वास्थ्यकर्मियों और पुलिस का शुक्रिया अदा किया है। दिल्ली से सटे गाजियाबाद में बदमाशों के हमले में घायल Patrakar विक्रम जोशी के इलाज के दौरान बुधवार को सुबह मौत हो गई। बीस जुलाई के रात अज्ञात बदमाशों ने गाजियाबाद की विजयनगर इलाके में बीच सड़क पर विक्रम जोशी को गोली मार दी थी। बदमाशों की गोली सिर में लगने पर गंभीर हालत में उन्हें गाजियाबाद की यशोदा अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। हमले के पूरे वारदात सी सी टी वी में कैद हो गई थी। सी सी टी वी फुटेज में दिखा गया था कि विक्रम जोशी अपने दो बेटियों के साथ मोटरसाइकिल से जा रहा था, तभी बदमाशों ने उन्हें घेर लिया और गोली मार दी। करीब पाँच छह बदमाशों ने पहले विक्रम जोशी को घेरा और फिर उनके साथ मारपीट की। बाद में विक्रम जोशी को गोली मारकर फरार हो गई। पिता को घायल देख के बेटी मदद के लिए गुहार लगाती रही। आइए जानते हैं विक्रम ने उनकी बेटी से क्या कही थी और उनकी बेटी की क्या राय है। बड़े होकर सफल महिला बनना और अपने माँ और बहन को कभी मत छोड़ना। कोमा में जाने से पहले Patrakar विक्रम जोशी ने अपने बेटी से आखिरी बात यही बोली थी। वो बेहद दर्द में था। बुधवार तड़पे उनके मौत हो गई। सोमवार रात जब विक्रम के ऊपर हमला हुआ था, दोनों बेटियां उनके साथ में थे। उनकी बड़ी बेटी नौ साल की है। वो बताती है, जब हम पापा के साथ घर जा रहे थे तो एक शख्स ने उनके बाइक रोक दी। दूसरे शख्स ने पापा को डंडे से मारा। मैंने डर गई थी और छोटी बहन को एक दुकान के पीछे छिपा दिया। जब मैं पापा के पास आया तो एक शख्स ने उन्हें सिर पर गोली मार दी थी। पापा गिर गए। मैं बहुत रोने लगा और चिल्लाने लगा, मदद के लिए गिड़गिड़ाने लगा। कोई नहीं आया। अब पुलिस ने केस दर्ज किया है। Patrakar हत्याकांड में अब तक नौ आरोपी पकड़े जा चुके हैं। एक आरोपी आकाश बिहारी अभी फरार है। गाजियाबाद पुलिस ने रवि, छट्टू और उनके दो साथियों के खिलाफ छेड़छाड़ का केस दर्ज किया है। Patrakar विक्रम जोशी और उनकी बहन ने सोलह जुलाई को रात की केस दर्ज किया था। गाजियाबाद एस एस पी कलानिधि नेथानी ने बताया कि चार लोगों के खिलाफ I P C तीन सौ चौवन, तीन सौ तेईस और पाँच सौ चार की तहत मुकदमा दर्ज कराया गया है। वही अगली खबर, कोरोना वायरस इस समय विश्व भर में सबसे बड़ी परेशानी बनकर उभरी है। इसकी वजह से जितने सेहत की शारीरिक क्षति हो रही है, उतनी मानसिक क्षति भी है। बीते दिनों रिपोर्ट्स में सामने आया था कि कोरोना महामारी की वजह से Student तनाव और अवसाद के शिकार होने लगा है और इसके मामले लगातार बढ़ रही है। ऐसे में सरकार की तरफ से पहल करते हुए केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निर्देशक द्वारा Manadarpan नाम का एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया, जो कि स्टूडेंट्स में तनाव और अवसाद एवं तनाव को दूर करने की मदद करेगी। कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश किया Monodarpan अभियान को केंद्रीय मंत्रालय की विद्यालय शिक्षा विभाग एवं उच्च विश्व उच्च शिक्षा विभाग द्वारा संयुक्त रूप से शुरू किया गया है। इस अभियान के तहत विद्यार्थियों के लिए हेल्पलाइन नंबर शुरू की गई है, जिसके जरिए वो अपनी Counceling करा सकेंगे।
इस helpline number eight four four eight four four zero three two के जरिए विद्यार्थी सुबह आठ बजे से शाम आठ बजे के बीच फ़ोन के जरिए Counceling ले सकेंगे। खास बात यह है कि इसमें पाँच सौ काउंसलर्स विद्यार्थियों को अवसाद को दूर करने के लिए उनको Counceling करेंगे। विद्यार्थी इस नंबर के जरिए तनाव और अवसाद के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं और सलाह ले सकते हैं। शुरुआत में विद्यार्थियों को तनाव और अवसाद के दूर करने के लिए सौ काउंसलर्स रहेंगे, जिनकी संख्या बाद में पाँच सौ की जाएगी। Manadarpan पहल के अंतर्गत website Manodarpan dot M H R D dot G O V dot in पर मानसिक स्वास्थ्य संबंधित सामग्री और परामर्शदाता उपलब्ध कराया गया है। इसमें छात्रों, शिक्षकों और अभिभावकों के साथ साथ आम जन भी मदद ले सकते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय की तरफ से दी गई रिप्रेजेंटेशन में बताया गया है कि हर दिन कोई ना कोई विद्यार्थी तनाव के कारण आत्महत्या कर रहा है। इस तरह करीब हर महीने अट्ठाईस से उनतीस विद्यार्थी आत्महत्या कर रही है। देश में बारह करोड़ स्कूल बच्चे हैं। सरकार ने विद्यार्थियों को बीच बढ़ते इस अवसाद को दूर करने के लिए ही इस हेल्पलाइन नंबर शुरू की है। विद्यार्थी अपने समस्याओं को लेकर काउंसलर से ऑनलाइन चैट भी कर सकेंगे। सावर Daily Hunt, Daily Home, Samachar for media, Jagaran news. धन्यवाद। The dawn express.